सबी का स्वागत है Minecraft के एक धमाकिदार mode वीडियो में तो आज के इस वीडियो में बताने बाला हूँ कि किस तरह से आप train बना सके हो A to Z सब बताने बाला हूँ उससे पहले इस तरह का फिरस बील को बनाना चाहते हो या आप map डाउंपलोड करना चाहते हो तो इस वाली वीडियो को जाकर जरूर देखना Creative mode के new update में इतने सारे new चीज आईए तो एक एक करके discuss करेंगे उससे पहले इस वीडियो को या like कर दो चैनल को भी subscribe कर दो इस वीडियो पर only 100 like target हैं तो जरूर करा देना New update में आपन को train track देखने को मिलते जो एक तम real लगते हैं track को एक करके लगा सकते हो या track पर किलिकरो और track करते हुए ले जाओ अगर red highlight हो रही है तो आप track को नहीं लगा सकते हैं क्योंकि यह भूती जादा sharp हो रहा है हरी highlight होते ही आप लगा सकते हो track को snake की तरे गुमा सकते हो और इस mode की सबसे अची पात मेरे को यह लगी कि track को आप नीचे से उपर ले जा सकते हो अभी तक मैंने 3 train mode बताए थे लेकिन उनमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता था track के नीचे आप किसी भी block का यूज कर सकते हो लेकिन यह देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे इसलिए new update में आप अपने को देखने को मिलता है metal एक हाथ में आपको metal ले लेना है track पर click करके drag करते हो ही ले आना है और click कर देना है और अब track देखने में आप बहुत ही जदा बढ़िया लग रहा है और new update में बहुत ही अच्छी चीज आई है कि आप अपने train को overbuild से नैधर में ले जा सकते हो बस आपको portal बना देना है और एक बार portal के अंदर चले जाना है जिससे कि नैधर portal का world लोड हो जाएगा और जिससे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर कोई भी track नहीं है अब बापस से overbuild में आ जाना है और अब आपको यहाँ पर track लगा देना है तो जिससे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो ट्रेक नैधर portal से connect हो गया है और नैधर portal के भी अंदर track लग गया है बस अब आप जितना चाहँ track बना सकते हो और twist यहीं पर खतम नहीं होते आप अपने train को बोटर के अंदर भी चला सकते हो train बनाने से पहले देख लेते कि train किस तरह से काम करती है हो जैसाब आप यहान पर देख सके हो Have a train automatic चल रहे है और जैसे station आता है थो train डूंतिक रुख जाती है और automatic डूर ओपन हो जाती है और कुछ देर रुखने के पार train आतक हो चलने लाग जाती है और जैसे से दूसरा station आता है तो train ठुख जाती है यहाँ पर display लगा रखी और जिसमें automatique train का डाइम, train का नाम, station का नाम, automatique ही generate होते रहते हैं जिससे हमें पता चलता रहता है कि train कहां पर है, कितनी देर में आ रही हैं जैसे train station पर आकर रुखते हैं, display में बता देते कि train कितनी देर में depart करने बाली हैं तो सब कुछ बताने बाला हूं किस तरह से होता है हो सकता है कि वीडियो को जादा ही लंबा हो जाए तो वीडियो को यह लासक देखना ट्रेन बनाने के लिए चाहिए ट्रेन स्टेशन, ट्रेन केसी, ट्रेन कंट्रोलर और सूपर ग्लू train station को लेकर उस जगह पर click करना है जहाँ पर आप train को रोगना चाहते हो तो यहाँ पर click कर देते हैं और इसका arrow उस side होगा उसे side range चलेगी और अब इसको कहीं पर भी रक्सते हो successfully bound to targeted train station पर click करके आप यहाँ पर station का नाम रक्सते हो जैसे कि मैं यहाँ पर रख देता हूँ जैपूर अब आपको create new train पर click कर देना है और यहाँ पर information आ जाएगी किस तरह से आप train बना सकते हो यहाँ पर आप देखोगे कि track पर blue highlight हो रही है तो अब आपको train कैसी लेना है और highlight पर click कर देना है जैसे कि यहाँ पर train की build बन चाएगे तो एक build यहाँ पर भी बना लेते है यहाँ पर आप build की design को भी change कर सकते हो और अब आप train को किसी भी block से बना सकते हो तो यहाँ पर मैंने train का base बना दिया है यहाँ पर मैं train controller रख देता हूँ एक seat भी रख देता हूँ जिस पर बैठ कर आप train चराने बाले तो मैंने किवल train का base ही बनाया है आप चाहो तो पूरी train बना सके हो तो train बन चाने के बाद में glue लगाना नहीं बूलना नहीं तो train ही नहीं चलने वाली अपनी तो glue को एक corner पर click करके दूसरे corner तक ले जाते है जिससे कि highlight area में जितने भी block आएंगे सब एक glue लग जाएंगी तो अच्छे से glue लगा देना है नहीं तो train assemble करोगे तो कुछ इस तरह का error आएगा तो मैंने यहाँ पर अच्छे से glue लगा दिया है अब train station पर click करके train को assemble कर लेते हैं और यहाँ से आप train का नाम रख सकते हूँ तो जैसे कि मैं अपना channel का नाम रख देता हूँ तो यहाँ पर अपने train बन चुकी है अब इसे चला कर देखते हैं तो seat पर आकर बैठ चुका हूँ अब train controller पर click कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हूँ कि अपनी train चलने लग गई है W से train आगे बढ़ेगी S से पीछे आएगी scroll wheel से आप train की speed को control कर सकते हूँ और space bar से आप train को रोख सकते हूँ train को automatic चलाने के लिए first station आप कहीं सारे आपको station बना देना है आपको दिखाने के लिए मैं एक ही बना रहा हूँ और इस station का नाम रख देते हैं Delhi station बनाने के बाद मैं किसी भी mob या किसी भी animal को आप seat पर बैठा सकते हूँ तो अभी मैं parrot को बैठा रहा हूँ third step अब आपको train का schedule बनाना है train schedule लेकर आपको click करना है यहाँ पर आपको बताने के train कहा जानी चाहिए और कितनी देर तक रुकनी चाहिए travel to station update schedule title limit max speed तो अभी तो पन देख रहें travel to station और यहाँ पर सभी station के नाम आ जाएंगे तो मैंने तो भी दोई station बनाए हैं तो फस्ट station select कर लेती जैपूर यहाँ पर आप time set कर सकते हो कि कितनी देर train को रुकना चाहिए तो 5 second day रहने देते हैं alternative condition पर click करते हो तो भूर सारे चीज आ जाती है schedule delay, time of the day flow cargo condition, item cargo condition अगर इनको समझा नहीं लगा तो अलग से एक वीडियो बन जाएगा लेकिन अगर आप इस वीडियो पर 100 like कर देते हो तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूँगा add action पर click करके दूसरे station को पर add कर लेते हैं यहाँ पर भी 5 second wait रहने देते हैं, यहाँ पर आपका train schedule बन गया है और अब इसे parrot को दे देते हैं train is now following this schedule और यहाँ पर 5 second wait करने के बाद में अपनी train start हो जाएगी और जैसे कि आप यहाँ आप देख सकते हैं अपनी train चलने लग गई है और दूसरे station पर जाकर रुख जाएगी और वहाँ पर भी 5 second wait करेगी और फिर से चलने लग जाएगी new update में अपनको sliding door भी देखने को मिलते हैं जो automatically open हो जाते हैं तो इनको भी आप train पर लगा देते हैं यह क्या? नहीं लग रहे भाई क्या हो गए? क्यों नहीं लग रहे? अब बे यार मैं भी एक number का घदा हूँ पहले अपनको train को disable करना होगा तो यहां से अपन train को disable कर देते हैं हाँ तो अब लगा सकते हैं door यहां पर अपन door लगा देते हैं और train को assemble कर देते हैं तो अब इसे दुबारा चला कर देखते हैं अरे नहीं यार मैं glue लगा नहीं भूल गया यहां पर अपन glue लगा देते हैं जिससे कि block train से connect हो जाएंगे, अब एसे assemble कर देते हैं, और दुबारा चला कर देखते हैं, और जिससे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, सभी block चपक गए हैं, तो glue लगाना मत भूलना, अब बात के लिए ते कि display पर train का time, train का नाम, station का नाम कैसे दिखा सकते हो, तो इसको बनान आप चाहो जितनी बड़ी screen बनासते हो, अब display board को चलाने के लिए energy चाहिए, तो यहाँ पर अपन कोग भी लगा देते हैं, और इसके साथ अपन creative motor connect कर देते हैं, और इसको 32 पर set कर देते हैं, display board पर आप कुछ भी लिख सकते हो, आपको name tag लेना है, इसको end mil में रखना है, और यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो, तो जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपना channel का नाम, अब इस name tag को display पर click करना है, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लि करना है जिससे कि चारों दुर्फ यलो लाइन आजाएगी और अभी से स्टेशन के साथ कनेक करते ना है यहां से आप ट्रें स्टेशन सम्परी लगा सकते हो तो पहले अपन देख लेते हैं स्टेटस यहां से लाइन से लेकर लेनी है कि कौन्सी लाइन में दिखना चाहिए त अब देखोगी कि जैसे इस्टेशन पर ट्रें आती है तो आप डिस्पली में देखोगी कि डिपार इन 5 सेकेंड इसी तरह से सम्परी को भी लगा कर दिख लेते हैं यहां से एपन को लाइन सेलेक्ट कर लेनी है तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो ट्रें का डाइम ट भीट जाएं आपको मैं एक एक्जम्बल के तुरू समझा देता हूं तो यहां पर दोनों ट्रेनों को एक साथ चलाते हैं तो जैसे कि आप यहां पर देखोगे कि दो नो ट्रेंट भीड गई तो इसी तरह कि दुरगटना को रोकने के लिए यहाँ पर अपन को देखने को मिलता है ट्रेंज सिक्नल तो अब मैं आपको बताता हूँ किसका यूज कैसे करना है तो ट्रेंज सिक्नल को लेकर ट्रैक पर किलिक कर देना है और इसको अपन पोल के उपर रख देते हैं जिससे कि यह दिखने में अच्छा लगेगा चाहो तो आप इसे नीचे भी रख सके हो और अप इसके उपन निक्सी ट्यूट रख देते हैं तो इसी तरह से मैंने क्या ट्रेंज सिक्नल लगा दिये हैं और अब अपने दोनों ट्रेंजों को एक साथ चला कर देते हैं और देखते हैं कि दोनों ट्रेंज भेड़ती हैं या नहीं तो यहां पर अपने दोनों ट्रेंज चलने लग गई हैं और यह क्या एक ट्रेंज रुख गई हैं और दूसरी ट्रेन क्रोस कर रहे हैं और क्रोस हो जाने के बाद भी दूसरी ट्रेन भी अपने चलने लगे हैं तो देखा आपने किस तरह से आप ट्रेन सिग्नल का योज करके भेड़ने से रोख सकते हो तो इसी तरह से आप क्रोस सिग्नल भी बना सकते हो तो फ्रेंट्स आथ को वीडियो पन यहां तकी रखते हैं अगर आप इसका next part चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी आप सस्क्राइब कर देना आपके लिए मैं अच्छे अची वीडियो लाता रहूंगा अगर आप फेरेस फिल बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को याड जाकर जरूर देखना